नमस्कार दोस्तों, Helios Coaching Himachal में आज फिर से हम वीडियो लेके आए हैं और आज का जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा आपका नागरिकता। तो अगर हम यहाँ पर बात करें बच्चों, तो नागरिकता का जो उल्लेख किया गया है संविधान में वो किया गया भाग नंबर दो में। भाग दो के अंतर्गत आर्टिकल पाँच से ग्यारह में इसका उल्लेख है और इससे जुड़े हुए जो भी प्रमुख प्रश्न रहेंगे वो आज की वीडियो सीरीज़ में हम कंप्लीट करेंगे। अगर हमारी वीडियो सीरीज़ पसंद आ रही है तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चलिए आज के वीडियो सीरीज़ को शुरू करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपका सामने है। अगर फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो सबसे पहले पूछा गया है, भारत में एकल नागरिकता की अवधारणा अपनाई गई है, अर्थात कहाँ से अपनाई गई है? तो यहाँ पर आपको पता है कि ये डायरेक्ट क्वेश्चन है, इंग्लैंड से जो है एकल नागरिकता का कंसेप्ट हमारे भारतीय संविधान सभा ने अपनाया था और 1950 में इसको इम्प्लीमेंट कर दिया था। अगर कुछ अन्य देशों की बात करें जैसे यूएसए है, यहाँ पर आपकी जो नागरिकता का कंसेप्ट है दोहरी नागरिकता का कंसेप्ट है। सिंपल सा क्वेश्चन था, इजी क्वेश्चन था। चलिए आगे चलते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें बच्चों, तो यहाँ पर ये जो क्वेश्चन है ये बता रहा है पाकिस्तान में आ, पाकिस्तान से आकर भारत में नागरिकता प्राप्त करने संबंधी प्रावधान का वर्णन निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में किया गया है? तो बच्चों आर्टिकल पाँच से ग्यारह में नागरिकता से जुड़े हुए अनुच्छेद दिए थे। अगर हम इस इनमें भी बात करें तो आर्टिकल पाँच बताता था कि किस किस व्यक्ति को भारत की नागरिकता दी जानी है। जैसे अगर अनुच्छेद पाँच की बात करें तो ये बोलता है कि जो भी व्यक्ति भारत में पैदा हुआ है उसको नागरिकता दी जाएगी। उसके बाद ये था कि यदि कोई व्यक्ति भारत के बाहर पैदा हुआ है परंतु उसके माता-पिता में से कोई एक भारत में पैदा हुआ है तो उसको नागरिकता दे देंगे। साथ ही साथ दादा-दादी में से कोई भारत में पैदा हुआ उसको नागरिकता दे देंगे। और यदि उसमें यह भी उल्लेख था कि संविधान लागू होने से पाँच वर्ष पहले अगर कोई व्यक्ति भारत में रह रहा है उसको भी अनुच्छेद पाँच के माध्यम से नागरिकता दे दी जाएगी। उसी तरीके से अगर हम अनुच्छेद नंबर छः की बात करें तो अनुच्छेद छः बोलता है कि यदि कोई व्यक्ति, देखो देखो बच्चों आपको ये सिंपल सी बात पता है कि अखंड भारत था हमारा पहले, ना बांग्लादेश था ना पाकिस्तान था। तो उस टाइम पे ये व्यवस्था जो थी, उस टाइम पे जब भारत का उन्नीस सौ सैंतालीस में विभाजन हुआ तो उन्नीस सौ सैंतालीस में विभाजन के बाद जो पाकिस्तान से लोग शिफ्ट हुए थे उनके लिए कोई आधार नहीं था। इसीलिए संविधान सभा ने अनुच्छेद छः को डाला और उसमें पूरा डिफाइन किया कि कौन-कौन सा व्यक्ति भारत में आ सकता है और किस आधार पर आता है। तो उस, उसमें एक सिंपल सी कंडीशन थी, यदि कोई व्यक्ति भारत में मतलब अखंड भारत में पैदा हुआ है वो भारत का नागरिक हो सकता है। यदि वो भारत के बाहर है इस टाइम पे तो उसके माता-पिता में से, दादा-दादी में से, नाना-नानी में से, इन सभी में से यदि कोई व्यक्ति भारत का है, मतलब इन सभी में से उसके परिवार में से इन छः में से कोई एक भी व्यक्ति भारत का है तो उसको भारत की नागरिकता दे दी जाएगी। उसके लिए भी दो कंडीशंस थी। अगर आप देखेंगे तो एक कंडीशन ये बोलती है कि 19 जुलाई 1948 से पहले ही कोई व्यक्ति अगर भारत में पैदा हुआ, भारत में आ चुका है तो उसको नागरिकता दे दो। यदि उसके बाहर बाद में आया है, 19 जुलाई 1948 के बाद आया है, तो उसके लिए उसके प्रावधान किया गया है कि वो छः महीने भारत में रहेगा और उसके बाद उसको नागरिकता दे दी जाएगी। देखिए बच्चों, मैंने इसको डिटेल में बता दिया, आपने टेंशन नहीं करनी, सिंपली ये याद रखना है कि जो भी व्यक्ति पाकिस्तान से भारत आया है उसका जो प्रावधान है अनुच्छेद नंबर छः में बताया है। और उसमें क्या कंडीशन है, मम्मी पापा दादा दादी नाना नानी में से अगर कोई भी भारत में पैदा हुआ है, भारत का नागरिक है, तो उस कंडीशन में उसको नागरिकता दे दी जाएगी। या तो 19 जुलाई 1948 से पहले आएगा या बाद में आएगा। अगर पहले आया तो नागरिकता दे दी जाएगी, बाद में आया तो छः महीने रहे भाई, फिर रजिस्ट्रेशन करवा और उस आधार पर नागरिकता ले ले। सिंपल सी बात है। आ, आपका क्वेश्चन नंबर टू का आंसर हो जाएगा ए। आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन बोलता है किस अनुच्छेद के तहत संसद को नागरिकता के संबंध में कानून बनाने का अधिकार प्रदान किया है। तो बच्चों इस पे आर्टिकल नंबर 11 जो है वो संसद को अधिकार देता है और उसी के तहत इन्होंने 1955 एक्ट बनाया था। वर्तमान में जो नागरिकता दी जाती है या नागरिकता खत्म होती है इसी के आधार पर की जाती है। और इस पर भी बच्चों टाइम के साथ चेंजेस किए जाते हैं, संशोधन किए जाते हैं। वर्तमान में छः बार इसमें संशोधन किया जा चुका है। लेटेस्ट आप लोगों ने करंट का पिछले साल ही देखा होगा कि 2019 में मोदी जी की सरकार ने इसमें कुछ चेंजेस किए थे और उसका बहुत वाद विवाद हुआ था। तो उसमें आपने देखा था सी ए ए 2019 के आधार पर एक एक्ट पारित किया गया था। वो कैसे होता है कैसे नहीं होता है वो सारा हम नागरिकता वाले चैप्टर में पढ़ लेंगे। तो इसमें संसद को जो अधिकार दिए गए हैं नागरिकता के संबंध में वो दिए गए अनुच्छेद नंबर 11 के तहत। तो इजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट चलते हैं article number sorry question number four, Bharat की नागरिकता निम्नलिखित में से किस प्रकार प्राप्त की जाती है। तो देखिए जब हमने 1955 का अधिनियम पढ़ना होता है तो उसमें बताया गया कि नागरिकता किस किस आधार पर होगी। तो फर्स्ट पॉइंट तो आपका ऐसे ही आ जाता है जन्म के आधार पर, फिर आ जाएगा वंश के आधार पर, फिर आ जाएगा पंजीकरण के आधार पर, फिर आ जाएगा देशीकरण के आधार पर, फिर आ जाएगा क्षेत्र समावृष्टि के आधार पर जिसको वर्तमान में काट दिया गया है। तो ये जितने भी पॉइंट्स हैं इन सभी आधार पर भारत का जो नागरिक है वो नागरिकता को अर्जित कर लेता था। तो 1955 के बाद ये चीज़ें हुई हैं। अगर हम अनुच्छेद पाँच से ग्यारह की बात करें तो वो जितने भी नागरिकता से जुड़े हुए मुद्दे हैं वो 1955 से पहले थे जब ये एक्ट नहीं आया था। जब से ये एक्ट आ गया है इसी के आधार पर नागरिकता ली भी जाती है और इसी के अधिकार, इसी के आधार पर नागरिकता को खत्म किया जाता है। तो इसमें देख लेते हैं ऑप्शन, जन्म के आधार पर भी है, वंश के आधार पर भी है, देशीकरण के आधार पर भी है, अर्थात इसका आंसर क्या आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी, ऑल ऑफ the above. तो इसका सिंपल सा बात था कि यदि भारत में नागरिकता वर्तमान में लेनी है आप जन्म के आधार पर ले सकते हैं, वंश के आधार पर ले, ले सकते हैं, देशीकरण के आधार पर भी ले सकते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की अगर हम बात कर ले, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ बोलता है किस व्यक्ति की भारतीय नागरिकता निलंबित की जा सकती है। यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि किसकी खत्म की जा सकती है। यदि कोई व्यक्ति 1955 एक्ट के तहत नागरिकता को अप्लाई कर रहा है तो वो कैसे कैसे खत्म हो सकती है, वो बातें की है। यदि कोई व्यक्ति स्वेच्छा से दूसरे देश की नागरिकता दूसरे देश की नागरिकता ग्रहण कर ले तो भारत में एकल नागरिकता का कंसेप्ट है। आर्टिकल 9 भी यही बोलता है। 1955 के अधिनियम में भी ये चीज़ जोड़ी गई थी कि यदि कोई व्यक्ति अपनी इच्छा से किसी अन्य देश की नागरिकता ले लेता है तो हमारे भारत की नागरिकता खुद से ही चले जाएगी।
क्योंकि यहाँ पर कौन सा कॉन्सेप्ट है, इंग्लैंड वाला, कौन सा, एकल नागरिकता का। यदि वह भारत नागरिकता के दायित्व से परिचित ना हो, इसके बारे में नहीं पता। यदि भारतीय सरकार को यह विश्वास हो जाए कि नागरिकता छलपूर्वक प्राप्त की गई है, 1955 में डायरेक्ट लिखा है कि यदि कोई व्यक्ति छलपूर्वक भारत की नागरिकता लेता है तो उसकी नागरिकता खत्म हो जाएगी। और फोर्थ पॉइंट बोलता है यदि कोई व्यक्ति जन्म से देश का नागरिक है किंतु विदेशी राष्ट्र में विदेशी राष्ट्र की युद्ध के दौरान या शत्रु की सहायता करते हुए पक-, पकड़ा जाता है। तो इसमें देख लीजिए निलंबित होने के लिए एक तो आ जाएगा आपका फर्स्ट, एक आ जाएगा आपका थर्ड और एक आ जाएगा फोर्थ। तो यहाँ चेक कर लेते हैं ऑप्शन नंबर सी जो हो जो है इसका आंसर रहेगा। सर निलंबित होने के लिए कहाँ देखना पड़ता है, अगर हम संविधान को पढ़ रहे हैं, नागरिकता का चैप्टर पढ़ रहे हैं, तो उसमें हम पढ़ेंगे 1955 का अधिनियम। इसमें हमने बात कर ली कि नागरिकता प्राप्त कैसे करनी है। आपने बोला सर जन्म के आधार पर, देशीकरण के आधार पर, पंजीकरण के आधार पर, वंश के आधार पर। और नागरिकता समाप्त कैसे होनी वो भी इसमें बताया। उनमें से तीन पॉइंट्स तो हमने यहाँ कर लिए। ठीक है बच्चों, ये सारी चीज़ें आपको टॉपिक वाइज बनाई है मैंने स्पेशली ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन बोलता है कितने वर्षों तक लगातार बाहर रहने पर नागरिकता समाप्त हो जाती है। तो अगर हम यहाँ पर बात करें, ये भी उसी पॉइंट में ऐड हो जाएगा। यहाँ पर है कि यदि कोई व्यक्ति सात वर्ष तक भारत के बाहर रह रहा है बिना इन्फॉर्म किए हुए, और उसके बाद उसकी नागरिकता जो है समाप्त हो जाती है, भारतीय नागरिकता उसकी खत्म कर दी जाती है। सेवन्थ क्वेश्चन की बात करें, सेवन्थ क्वेश्चन बोलता है भारतीय संविधान के अंतर्गत भारत के नागरिकों को वे कौन से अधिकार प्राप्त हैं जो गैर नागरिकों को नहीं दिए गए हैं। गैर नागरिक बोलने का मतलब जो भी व्यक्ति विदेशी है अगर वो भारत में आता है तो उसको वो प्राप्त नहीं होंगे और सिर्फ और सिर्फ वो भारत के नागरिकों को ही प्राप्त हैं। तो जैसे हम आर्टिकल पढ़ते हैं मौलिक अधिकारों में पंद्रह, सोलह और उन्नीस, ये जितने भी अधिकार हैं, पंद्रह बोलता है आपका, आपको पता ही, जन्म स्थान के आधार पर, लिंग के आधार पर, इन सभी आधारों पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। सोलह बोलता है लोक नियोजन में सभी को समानता है, और उन्नीस बोलता है वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। ये दो आते हैं आपके समानता के आधार और ये आता है आपका स्वतंत्रता का अधिकार। तो ये सिर्फ और सिर्फ भारत के नागरिकों को प्राप्त है, गैर नागरिकों को नहीं है। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट। दूसरा पॉइंट, संसद तथा विधानमंडल के सदस्य होने का अधिकार। तो जितने भी, जैसे आप देख लेंगे संसद के अंतर्गत लोकसभा का चुनाव, राज्यसभा का चुनाव, सेम वैसे विधानमंडल के अंतर्गत विधानसभा का चुनाव, विधान परिषद का चुनाव। तो इसमें जो भी व्यक्ति पार्टिसिपेट करेगा, जो भी व्यक्ति यहाँ पर एमपी या एमएलए के लिए अ, जाता है, इलेक्शंस के लिए जाता है, वो भारत का नागरिक होना चाहिए। और साथ ही साथ कुछ स्थानिक पदों की पात्रता, यहाँ पे जो भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय होगा वो भी कौन हो सकता है, कौन अप्लाई कर सकता है, आर्टिकल सोलह के तहत भारत का नागरिक। तो इसका आंसर भी बच्चों सात का भी आंसर क्या हो जाएगा, डी, उपरोक्त सभी। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन बोलता है एट्थ क्वेश्चन, देशीकरण द्वारा नागरिकता प्राप्ति की का एक तरीका क्या है। तो देशीकरण के द्वारा क्या है, मतलब इनमें से कौन सा ऐसा कारण है जो देशीकरण के आधार पर भी हम नागरिकता ले सकते हैं। माता पिता की नागरिकता, वो तो आ जाएगी बच्चों वंश के आधार पर। भाई बहन की नागरिकता ये कोई नहीं है। विदेशी पुरुषों से विवाह करने पर, हाँ ये आंसर आ जाएगा, विदेशी पुरुषों से यदि हम विवाह कर ले तो उसके आधार पर हमें देशीकरण के द्वारा नागरिकता मिल सकती है। सर कैसे, मान लीजिए कि कोई मेरा फ्रेंड है, जैसे मैं ही बात कर लूँ, रजत मेरी शादी किसी फॉरेनर के साथ हो जाती है और वो यहाँ की नागरिकता लेनी चाहती है, तो जो फॉरेनर है यदि वो भारत की नागरिकता लेगी तो यहाँ पर मेरे साथ जो विवाह है वो उसको क्या होगा, विदेशी विवाह, मतलब विदेशी पुरुष से विवाह कर रही तो उस आधार पर उसको नागरिकता मिल जाएगी। पर उसमें भी प्रोसेस है, रजिस्ट्रेशन करवानी पड़ेगी, पाँच सात साल यहाँ भारत में रहना पड़ेगा, उसके बाद उसको नागरिकता दी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, नाइन्थ क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में नागरिकता संबंधित प्रावधान किए गए हैं? तो ये तो सिंपल सा है, मैंने शुरुआत में ही बता दिया था, भाग नंबर दो अनुच्छेद नंबर पाँच से ग्यारह। तो बहुत ईजी है, जिसमें हमने बात की थी पाँच से लेकर ग्यारह तक की, तो पाँच से लेकर ग्यारह तक जब प्रयोग, तब तक प्रयोग किए जाते थे जब तक उन्नीस सौ पचपन का एक्ट नहीं आया था। तो उस टाइम पे हम अगर इनको थोड़ा और डिफाइन कर लें तो पाँच से आठ जो हैं वो नागरिकता अर्जित के बारे में बताते हैं, नौ से ग्यारह बताते हैं कि नागरिकता कैसे समाप्त होगी। उसके बाद उन्नीस सौ पचपन का एक्ट आ गया, उसके उन्नीस सौ पचपन के एक्ट में जन्म, वंश, पंजीकरण, इन सभी के आधार पर नागरिकता की बात की गई है और साथ ही साथ समाप्ति के भी कुछ तथ्यों को हमने वीडियो में किया है। एक दो बार वीडियोज देखेंगे तो आपकी रिवीजन बहुत अच्छे लेवल की हो जाएगी। नेक्स्ट हम बात करते हैं टेंथ क्वेश्चन की, किस देश में दोहरी नागरिकता का सिद्धांत स्वीकार किया गया है? तो ये आपको अभी मैंने उदाहरण स्वरूप बताया था, अमेरिका इसका आंसर रहेगा। अमेरिका में जो है दोहरी नागरिकता का कंसेप्ट दिया गया है। तो इस तरीके से बच्चों दस क्वेश्चन में नागरिकता से जुड़े हुए लाया था और इसमें कोशिश की है कि आपको हर एक तथ्य से जोड़ा जाए। वनडे एग्जाम हो, भले अलाइड का एग्जाम हो, भले पुलिस हो, फॉरेस्ट गार्ड हो, जो भी पेपर आने वाले टाइम में आ रहे हैं, ये जितने भी वीडियोस रहेंगे आपके काम आएगी। प्लीज़ अगर वीडियोस पसंद आ रही है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट बॉक्स में अपना सारी विचारधारा रख सकते हैं कि सर आने वाली टाइम में आपको क्या डिमांड है, कौन से टॉपिक्स की डिमांड है, हम सारी वीडियोज़ आपके सामने लेके आएंगे। और यदि आपको ये वीडियोस पसंद आ रही प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब के साथ साथ शेयर भी करें। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे बच्चों। जय हिंद, जय भारत।